देश में बेटियों के साथ दुषकर्म के मामले रुकने का नाम नहीं ले रही है इस तरह की घटनाय दिन वा दिन बढ़ती जा रही है ऐसा ही एक मामला नर्सिंग पुर जिले के करेली थाने के अंतरग्रत ग्राम तांक कई पीपरिया का है जिसमें एक चोधा वर्षे बालि प्रित्य को अंजाम दिया है घटना गुरुवार की है जिसकी शिकायश शुक्रवार को परिजनों ने बच्ची के साथ के अरेली थाने पहुंच कर दर्ज कर आए परिजनों ने बताया कि पीप्रिया निवासी धनीराम पटेल उम्र लगभग 45 साल जो की पीडित परिवार के पडोस में ही रहता है वह गुरुवार को सुबह 11 बजे बच्ची आवं उसकी मां को जाती प्रमान पत्र बनवाने के बहाने आपनी मोटर साइकल से नर्सिंग पूर ले कर गया और मां कुछ देर रुकने के पश्चात लड़की की मां को वही छोड़कर लड़की को अप अपने साथ लखना दोन ले गया वहां शाम तक गुमाने के बाद रातरी क्रीब 11 बजे हीरन पूर ले आया जहां जंगल में बच्ची के साथ दुष कम किया बच्ची वहां चीखी चिलाई भी उसे मदद नहीं मिल पाई शुकरवार के सुबह रोपी धनिराम बच्ची को पीपरिया गाउ में सड़क पर छोड़ कर चला किया बच्ची वहां से घर आई उसके साथ हुई घटना के बारे में परिजनों को बताया जिसके बाद परिजन शुकरवार सुबह साड़े दस बजे शिकायत दर्ज कराने बच्ची को करेली थाने लेकर आया जहां पुलिस क कि सुस्त कारे पर नाली से परिजन परिशान होते रहे पुलिस ने दिन भर पीड़ित बाली का यह परिजनों को बेठा कर रखा तीन बजे मेडिकल प्रिक्षन के लिए भेजा गया और शाम चार बजे एफ आयार दर्ज हो पाई पुलिस ने बलातकार सहीत पोस को एक्ट क के तहर प्रकरन दर्ज किया है और ओपिया भी पुलिस की गिराफ्त से दूर है तो अब राधा फर्माने क्या पता या पता रहो कहां पहुंचो तो सबेर दस बजे माने वो मौली भगया आई है ने अंदर वो छोड़के गया खोड़के और वो नहीं आया तो घरब माने तो फुलिस भी पीसे लगी रहे नहीं आया नहीं तलास कर वे अभी क्या कि अब सिकाद दर्ज कराई